हम लोग 41 मतलब 49 और 51 की राजनीति नहीं करते हैं, हम 100 परसेंट की राजनीति करते हैं।
Anand Mohan जी की जीत की गारंटी जितना हमारा समाज नहीं देता था उससे कई गुना अधिक दूसरा समाज कहता था।
NitishKumar जी के कारण बीजेपी का बहुत सीट जीतने का काम किया, नहीं तो बीजेपी हाशिए पर चला जाता।
उधर से बहुत सारी अनर्गल बातें कही गई तो हम उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे।
Anand Mohan जी के प्रति जो नेगेटिव सेट किया जा रहा है कि दलित विरोधी हैं या दलित इनको वोट नहीं देगा, ये सबकी सफाया हो गया है।
हाँ, कोई भी ऐसा वर्ग नहीं रहा जहाँ से हमको वोट नहीं प्राप्त हुए हैं।
Sheohar की जनता ने निर्णय करके बता दिया कि Sheohar जात पात पर नहीं जाता।
हम लोग हंड्रेड परसेंट के बन करके वहाँ पर जो है मम्मी उधर काम करने करेंगी।
क्योंकि हम एक भी सीट हारने वाले नहीं थे, वो हारे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे निचले स्तर पर कार्यकर्ताओं से चूक हुआ है।
जब से हम लोगों के परिवार में सब कुछ ठीक होने लगा है तो हमको लगता है कंटिन्यूअसली ही हैप्पी न्यूज़ आ रहा है।
Sheohar lok sabha seat से lovely anand चुनाव जीत चुकी हैं और उसके बाद हम लगातार अलग अलग लोगों से बातचीत कर रहे हैं, किस तरह से देखते हैं chetan anand जी, चूंकि अब माता जी चुनाव जीत चुकी हैं sheohar loksabha seat जो काफ़ी चर्चे में रहा था, कहा यह जा रहा था कि सबसे पहले अगर कोई सीट इंडिया हारेगी तो वही लोकसभा सीट चुनाव हारने जा रही है। अब किस तरीके से आप देखते
नहीं, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है और हम तमाम जनता को जिन्होंने मदद किया, आ, स-, आ, वैसे कार्यकर्ताओं को और सभी लोगों को, है ना, Sheohar के तमाम लोगों को हम धन्यवाद कहते हैं। और, आ, देखिए, जब आप जीत जाते हैं तो आप, आ, 51 हो सकता है आपको वोट दिया हो, 49 वोट नहीं दिया हो, लेकिन जीत जाने के बाद 100% के आप होते हैं। तो हम लोग 100% के बन करके वहाँ पर जो है मम्मी उधर काम करने करेंगी।
हैं? एक प्रचंड जीत कहीं ना कहीं मिला है आप लोगों को, किस तरीके से देखते हैं आगे का क्या?
आ, देखिए, पॉजिटिव इसमें से निकाला जा रहा है और आ, बाकी सब आ, जो भी बातें हैं आप देख ही रहे हैं कि मतलब ये लगभग हमको लगता है कि मम्मी आखिरी बार एमपी 94 में बनी थी और अब 30 साल बाद वो फिर एमपी बन रही हैं, तो ये हमारे लिए बहुत एक भावुक कर देने वाला पल भी है। और साथ ही साथ पिताजी के जेल जाने के बाद ये 17 साल का जो ये संघर्ष रहा, तो उसके बाद जब से हम लोगों के परिवार में सब कुछ ठीक होने लगा है तो हमको लगता है कंटिन्यूअसली ही हैप्पी न्यूज़ आ रहा है। पिछले 2-3 साल से आप देख रहे हैं, जब से हम एमएलए बने उसके बाद कंटिन्यूअसली घर परिवार में जो है एक रौनक भरा वातावरण दिख रहा है, तो ये पॉजिटिव है हम लोगों के लिए।
एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की गई थी कि दलित वोट नहीं देंगे sheohar lok sabha seat पर, इसको किस तरीके
नहीं नहीं, सबने वोट दिया है। कोई ऐसा नैरेटिव कोई सेट करता है वो अपने उस हिसाब से कोई भी करता है। उन्होंने प्रयास किया, हम अपने प्रयास में लगे हुए थे। हाँ, वो उधर से बहुत सारी अनर्गल बातें कही गई तो हम उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे, है ना। और हमें किसी से शिकवा और शिकायत थोड़ी ना है। हम अपने काम में लगे हुए थे और अपने काम में हम लोग सफल रहे।
से? एक सवाल यह भी होगा कि कहा जा रहा था कि वहाँ का जो बनिया वोट है वो आप लोग के साथ नहीं आ गया, बनिया वोट, लेकिन अब आप लोग को क्या?
देखिए, जैसा कि मैं बोल चुका हूँ कि हम लोग 41 मतलब 49 और 51 की राजनीति नहीं करते, हम 100% की राजनीति करते हैं और हमें सबने वोट दिया है। हाँ, कोई भी ऐसा वर्ग नहीं रहा जहाँ से हमको वोट नहीं प्राप्त हुए हैं। हमें हर जगह से वोट प्राप्त हुए हैं और ये कौन दिया, कौन नहीं दिया, कौन क्या किया, इस सब की बातें जो हैं ये छोटी बातें होती हैं, इस सब पे हम लोग पढ़ते नहीं हैं।
चलिए, हमारे साथ chetan anand थे, अपनी बातचीत रख रहे थे। हालांकि और कई बड़े नेता लगातार पहुंचे हुए, हम उनसे ही बातचीत करेंगे। पूर्व मंत्री जय कुमार सिंह है। सर, किस तरीके से आप खुद लगातार लगे हुए थे उस सीट पर और खूब जोरों शोरों से प्रचार प्रसार कर रहे थे, किस तरीके से देखते हैं प्रचंड जीत मिली है?
देखिए, sheohar की जीत एक ऐतिहासिक जीत है। Anand mohan जी का संघर्ष की वो धरती है। मैंने जब घूम रहा था देखा Anand mohan जी के प्रति प्रेम और वो उनके प्रति जो लोगों का जो भरोसा, और कहते हैं कि कौन नैरेटिव सेट किया गया। हम देखें सहनी में उनकी आत्मा बसती है, सहनी दिल में लगाए हुए बैठे देखे, दलित देखे, अति पिछड़ा देखे, गरीब गुरबा जो Anand mohan की ये नैरेटिव सेट किया जा रहा था कि Anand mohan की पहचान सिर्फ राजपूतों में है, हमने देखा कि सर्व जातीय में Anand mohan जी का क्या प्रभाव है। हम लोग का तो गुरु रहे हैं, हमें देखना भी चाहा, मुझे अवसर मिला और पूरी तरह से तीन चार विधानसभा हम लोगों ने घूमा और Anand mohan जी की जीत की गारंटी जितना हमारा समाज नहीं देता था उससे कई गुना अधिक दूसरा समाज कहता था, इसलिए Anand mohan जी के प्रति जो नैरेटिव सेट किया जा रहा है कि दलित विरोधी हैं या दलित इनको वोट नहीं देगा, ये सबकी सफाया हो गया है।
दूसरे समाज भरोसा किया।
और Anand mohan जी सभी जातियों में विश्वास रखते हैं और सभी जाति Anand mohan में विश्वास रखता है। ये इस बार की चुनाव ये बता दिया आपको। इस भीड़ भाड़ के समय में व्यस्तता की वजह से जो प्रोग्राम sheohar में लगना चाहिए था भारत का आदरणीय प्रधानमंत्री जी का या अमित शाह जी का, ये कोई प्रोग्राम नहीं लगा।
चूँकि इतनी भीड़ था, प्रधानमंत्री जी की इतनी कार्यक्रम था, अमित शाह जी के इतनी कार्यक्रम था, ये प्रोग्राम नहीं होने पर लोगों में थोड़ी मायूसी थी। लेकिन आप देख लीजिए कि वहाँ के लोगों ने इस बात की परवाह नहीं किया कि किसका प्रोग्राम लगा है किसका नहीं लगा है, Anand Mohan है और हम उसका है, ये बताया है। ये चुनाव इसलिए ऐतिहासिक है इस बार का।
कई सीटें NDA हार गई इस बार, जैसे आप बात करें तो आरा हार गई, औरंगाबाद हार गई, जहानाबाद, काराकाट, बक्सर। क्या देखते हैं किस तरीके से, क्या वजह हो सकती है?
देखिए, कुछ लोकल फैक्टर में काम किया है, नहीं तो जिस प्रकार की दावा ठोक रहा था राजद और महागठबंधन, तो अब देख लीजिए कि इतना करने के बावजूद भी ए, मात्र चार सीट आप लाए हैं। JDU ने की परफॉर्मेंस क्या मीडिया कहते थे कि JDU पूरी सीट हार जाएगी, JDU ने अपना परचम फहराया इस चुनाव में। कहीं कहीं हम लोग को ज़रूर है इसकी समीक्षा की जाएगी। आपसी सामंजस्य जो गठबंधन की है ज़रूर है कि निचले स्तर पर नेताओं के बीच में बहुत बेहतर सामंजस्य स्थापित हुआ, लेकिन ग्राउंड पर थोड़ी सामंजस्य की ज़रूर कमी रही, उसकी समीक्षा की जाएगी। क्योंकि हम एक भी सीट हारने वाले नहीं थे, वो हारे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे निचले स्तर पर कार्यकर्ताओं से चूक हुआ है, इसकी एक गहन समीक्षा की जाएगी।
चलिए, गहन समीक्षा की जाएगी और बड़े नेता लगातार पहुंच रहे हैं, मिलजुल रहे हैं। किस तरीके से देखते हैं सर, प्रचंड जीत मिली है आनंद परिवार को, Sheohar में एक बड़ी जीत मिलती है, हालांकि कई सीटें हारे।
सभी बातों पर चर्चा हमारे पूर्व मंत्री जय कुमार सिंह जी ने और Sheohar के माननीय विधायक chetan anand जी ने बताया ही है। लेकिन सर्वप्रथम हम आपके चैनल के माध्यम से Sheohar के जनता को हृदय से धन्यवाद देना चाहते हैं कि महागठबंधन के नेताओं ने जिस तरह से वहाँ जातीय उन्माद अगला पिछला करने के लिए कहीं से खोज के एक उम्मीदवार देने का काम किया, Sheohar की जनता ने निर्णय करके बता दिया कि Sheohar जात पात पर नहीं जाता है। पिछड़ा उम्मीदवार था और पिछड़ा अति पिछड़ा दलित महादलित के लोगों ने जो समर्थन दिया lovely anand जी को, हम इसके लिए कायल हैं। और ख़ास करके Anand mohan जी के परिवार को भी हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि जितने भी इनके घर के मेंबर थे, चाहे वो बेटी थी, बहू थी, इनके लड़के chetan anand थे, अंशुमान आनंद थे, कोई ऐसा जाति और परिवार मोहल्ला नहीं था जहां इन्होंने अपनी उपस्थिति नहीं दी। ये भी इनके परिवार के लिए ये काबिल तारीफ है। और ख़ास करके हम अपने नेता NitishKumar जी को धन्यवाद देना चाहते हैं। आप पता लगा लीजिएगा कि Sheohar संसदीय क्षेत्र का जो दायरा था, उसमें भाजपा का कोई राष्ट्रीय नेता नहीं आया, सिर्फ हमारे नेता नीतीश कुमार जी का प्रोग्राम हुआ और यह प्रमाणित कर दिया कि बिहार में नीतीश कुमार जी का जो काम है, जो चेहरा है, जो उनके गठबंधन में जो उनके पिछड़ा, अति पिछड़ा और सभी जातियों के लोगों का जो स्नेह प्यार है, उसके लिए किसी दूसरे नेता की आवश्यकता नहीं है। और जिन बातों की चर्चा जय कुमार बाबू ने किया है कि मीडिया वाले ने क्या प्रपंच रचा कि बीजेपी का बहुत सीट जेडीयू के कारण, नीतीश कुमार जी के कारण हार रहा है, मैं डंके के चोट पर कह सकता हूं कि नीतीश कुमार जी के कारण बीजेपी का बहुत सीट जीतने का काम किया, नहीं तो बीजेपी हाशिए पर चला जाता।
हाशिए पर चली जाती सर।
निश्चित यदि नीतीश कुमार नहीं रहते तो हाशिए पर चला जाता।
अच्छा, एक और कारण बताया जाता है कि sheohar में इस वजह से हार हो सकती थी चूंकि कई बड़े नेता तो आए ही नहीं, और दूसरी बात दलित और जो बनिया वोटर थे वो नहीं आ सकते थे आपके साथ, लेकिन आए। इस पर उनको
नहीं, बनिया वोटर बढ़ चढ़ के लिया है, बनिया वोटर बढ़ चढ़ के लिए।
हाँ,
जैसे मैं बेलसन विधानसभा की बात कहता हूँ, वैसे तो मैं पूरे sheohar संसदीय क्षेत्र के प्रभार में था और कई जगह करीब चार पांच विधानसभा में जय कुमार सिंह जी भी गए थे। परसौनी सात पंचायत है और वहाँ चार सौ राजपूतों की संख्या है और lovely anand जी परसौनी ब्लॉक से छः हज़ार से लीड की। बेलसन नौ पंचायत एक नोटिफाइड एरिया है, वहाँ चार हज़ार Rajput है और वो बारह हज़ार से लीड की। तो ये तो पिछड़ों का अपार समर्थन, ये इस पर कोई उंगली नहीं उठ सकता है, कोई उंगली नहीं उठ सकता।
कोई उंगली नहीं उठी। देखिए हमारे साथ कई बड़े-बड़े नेता जो लगातार मिलने जुलने का कार्यक्रम है वो चल रहा है और ऐसे में हमने उनसे बातचीत करने की कोशिश की है। देखिए उन्होंने क्या कुछ करा था, हमने सभी की बातें सुनी है। तब तक के तमाम अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।